So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में कुछ मल्टीपल शेयर्स को हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो आईओसी में अगर हम देखें तो एक सौ उनतीस रुपये नब्बे पैसे के अराउंड यहाँ पर शेयर में हमें एक आज क्लोजिंग देखने को मिलती है। वही अगर देखें तो कल जिस तरीके से स्टॉक में बढ़त हमें देखने को मिल रही थी, जिस तरीके से स्टॉक कंसिस्टेंसी के साथ बैक टू बैक हर दिन तगड़े रिटर्न दे रहा था, वही अगर देखें तो आज शेयर में गिरावट नज़र आई। यहाँ पर अगर आप देखोगे तीन रुपये पैंतीस पैसे के अराउंड स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिलती है। 2.51% के बेसिस पे यहाँ पर शेयर गिरता हुआ नज़र आ रहा है। साथ ही अगर बात कर लें पिछले पाँच दिन की ग्रोथ देखो, छः रुपये तक स्टॉक बढ़ा है। एक महीने की ग्रोथ देखोगे तो अठारह रुपये तक स्टॉक बढ़ा है और छः महीने में अड़तीस रुपये। बट अभी अगर देखें स्टॉक में यहाँ पर गिरावट आ रही है। और वही अगर देखें जो ओ एम सी स्टॉक्स है ऑलरेडी काफ़ी हाई पर रहे हैं पिछले कुछ टाइम से, बट आज ये सीधा ओपन हुआ वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के अराउंड और एक ह्यूज गैप डाउन भी हमें शेयर में देखने को मिला। बट स्टॉक में अगर देखें तो आप पॉजिटिव रह सकते हो। कई बड़े जो यहाँ पर एनालिस्ट हैं उनका भी यही मानना है कि ये शेयर्स आने वाले टाइम में आपको अच्छा पैसा कमा कर दे सकते हैं। बात करें वॉल्यूम की तो यहाँ पर आप देख सकते हो शेयर में आज हमें यहाँ पर लगभग तीन करोड़ के राउंड तक का ट्रेड वैल्यू देखने को मिलता है। यस्टरडे ये ट्रेड वैल्यू छः करोड़ के राउंड तक का था और दो करोड़ के राउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और ये वॉल्यूम अगर देखें तो यहाँ पर आज डिक्रीज़ हुआ है। और बट वही अगर देखें जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो अभी भी बाइंग के लिए कह रहे हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों को अगर आप ध्यान से देखो तो लोग अभी भी यहाँ पर आप देखोगे तो हंड्रेड परसेंट लोग अभी भी शेयर में बाय करने के लिए कह रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। आईओसी के लेवल भी इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पर आईओसी के लेवल्स को भी हम डिस्कस कर लेंगे कि यहाँ पर लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं और किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर हम देखेंगे कि स्टॉक में यहाँ पर किस तरीके का परफॉर्मेंस देखने को हमें मिला। तो शेयर में अभी की अगर बात कर लें तो बिल्कुल गिरावट हमें स्टॉक में देखने को मिलती है। एक ह्यूज गैप डाउन हमें स्टॉक में देखने को मिलता है। और गैप डाउन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में लगभग यहाँ पर एक बड़ा गैप डाउन मॉर्निंग में ही हो गया था। लगभग एक रुपये पच्चीस पैसे तक स्टॉक डाउन ओपन हुआ था। अभी भी एक गैप पेंडिंग है, लगभग पैंसठ पैसे से सत्तर पैसे के अराउंड तक का एक गैप पेंडिंग है। तो यहाँ पर एक गैप डाउन हुआ है।
वही अगर देखें लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमने एक चीज़ आपके साथ शेयर की थी, एक चीज़ हमने डिस्कस की थी कि स्टॉक यहाँ पर अच्छी तरीके से बढ़ रहा है, अच्छे रिटर्न यहाँ पर शेयर में देखने को हमें मिल रहा है। और साथ ही एक टॉप पर ही डबल बॉटम टाइप सीन भी इसने क्रिएट किया है और उसका ब्रेकआउट भी हमें यहाँ पर मिला है। और यही ब्रेकआउट के बाद स्टॉक जो है ऊपर की ओर के अच्छे रिटर्न दे सकता है। आने वाले टाइम में वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ के लेवल तक भी जा सकता है, बट ऐसा नहीं हुआ। स्टॉक में एक गैप डाउन देखने को आज हमें मिला और जो 132 का लेवल था जहाँ पर से इसने दो बार रिजेक्शन लिया था, उसी लेवल तक ये वापस भी गया और उसी लेवल से इसने रिजेक्शन लिया और यहाँ पर आप देखोगे एक फॉल जो है कंटिन्यू हो रहा है। तो ये गिरावट हमें देखने को मिली। तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन यहाँ पर अगर देखें तो हमने कुछ पैटर्न्स देखे थे, बट वही अगर अभी की बात कर लें तो अभी यही चीज़ आपको ध्यान रखनी कि स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश तो इसकी रहेगी, थोड़ा बहुत तो ये ऊपर जाएगा ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें जिस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड ये कंसोलिडेट कर चुका है पहले, उसी रेंज के अराउंड यहाँ पर इसने सपोर्ट यहाँ पर लिया है और उसका ब्रेकआउट भी दिया है। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर भी ये थोड़ा टाइम इसने स्पेंड किया था। यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं एसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाने की कोशिश की थी इसने, ब्रेकआउट के बाद ये ऊपर गया था, वहीं पर आप देखो सपोर्ट नज़र आता है, फिर शेयर गिरते गिरते और डाउन साइड की ओर आया और इस लेवल पर ही इसने सपोर्ट अगेन ले लिया। तो सपोर्ट अभी भी ब्रेक नहीं हुआ है, एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। आप क्लियरली देख सकते हो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है और यहीं पर से सपोर्ट लेके ये शेयर ऊपर की ओर भी जाता हुआ हमें दिखाई दे रहा है और स्टॉक धीरे धीरे ही यहाँ से अच्छे रिटर्न दे सकता है। 131, 132 रुपीज़ के अराउंड तक के रिटर्न भी यहाँ पर हमें दे सकता है। तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस रखना चाहिए। और वही अगर देखें तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर मैंने कल भी बताया था आपको एक चीज़ कि स्टॉक में अगर गिरावट भी आती है तो डाउन साइड की ओर से कुछ ऐसे लेवल्स हैं जहाँ पर ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है और वो लेवल मैंने अभी तक यहाँ पर वैसे की वैसे ही रहने दिए थे, मैंने मिटाए नहीं थे। तो ये कुछ पॉइंट्स है यहाँ पर जिनके अराउंड ये घूम सकता है और इससे आपको आइडिया मिलेगा कि आपको आगे क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए, स्टॉक में किस तरीके के लेवल्स आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये कुछ लेवल्स है, इनके अराउंड सपोर्ट ले सकता है। अभी तो ये इस रेंज के अराउंड सपोर्ट ले रहा है, इस रेंज को ब्रेक करता है तो यहाँ पर सपोर्ट लेगा या फिर यहाँ पर सपोर्ट लेगा, इस चीज़ का ध्यान रखना है। बट ऊपर की ओर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो आने वाले टाइम में स्टॉक में जो टारगेट रख यहाँ पर रख सकते हो आप, वो टारगेट वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ का रख सकते हो। एक सौ चालीस रुपये तक ये जाने की पूरी तरीके से स्टॉक कोशिश कर सकता है। इस पॉइंट के ऊपर भी आपको फोकस यहाँ पर करना है। तो बिल्कुल आईओसी में हम एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे जो टारगेट है वो भी किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इतना ही और अभी बढ़ते हैं आगे हमारे दूसरे स्टॉक्स की ओर भी। कल्पतरु प्रोजेक्ट यहाँ पर अगर देखें आ, तो बिल्कुल बड़ा है, लगभग आठ परसेंट का मूव हमें देखने को मिलता है। तीन हज़ार दो सौ चवालीस करोड़ का ऑर्डर कंपनी को यहाँ पर मिला है, जो काफ़ी बड़े नंबर है।
दो तीन हज़ार दो सौ चवालीस करोड़ का ऑर्डर यहाँ पर मिला, जिसकी वजह से स्टॉक का जो प्राइस है वो सीधा आठ परसेंट के अराउंड ऊपर की ओर गया। और वही अगर देखें इसने अपना जो हाई है सात सौ तेईस रुपये पचास पैसे का हाई टच किया है। नया फिफ्टी टू एक्स का हाई इसने यहाँ पर अचीव कर लिया है। तो ये काफ़ी हद तक बड़ा नंबर है, इस चीज़ के बारे में आपको ध्यान रखना है। कल्पतरु प्रोजेक्ट इंटरनेशनल जो शेयर है ये काफ़ी शानदार स्टॉक है। आज आप देख सकते हो स्टॉक में फिफ्टी वन रुपीज़ तक का एक अच्छा जंप देखने को मिलता है। और लास्ट स्टॉक यहाँ पर अगर देखें, लास्ट जो इसने क्लोजिंग दी सात सौ नौ रुपये बीस पैसे के अराउंड तक की क्लोजिंग भी यहाँ पर दे दी है और काफ़ी अच्छे हाई भी लगा, सात सौ अट्ठाईस रुपये तक के हाई भी स्टॉक ने यहाँ पर लगा दिया। एक ऐसी कंपनी जिसमें FII'S ने यहाँ पर काफ़ी हद तक बड़ी बाइंग की है। आज ब्लॉक डील के कारण इन पर्टिकुलर शेयर्स में हमें एक अच्छा जंप भी देखने को मिला। एक एंटरटेनमेंट स्टॉक है जिसने आज काफ़ी अच्छा जंप लगाया। FII'S ने यहाँ पर एक अपना जो स्टेक है वो उसमें बढ़ाया है। और वही अगर देखें जो कंपनी है उस कंपनी का नाम है जी इंटरटेनमेंट। तो जी इंटरटेनमेंट का जो शेयर है वो आज फोकस में रहा। बल्क डील हुई आज लगभग एक सौ पैंसठ करोड़ के अराउंड तक की बल्क डील हुई, जिसकी वजह से स्टॉक में अगर देखें तो काफ़ी बड़े जंप हमें देखने को मिले। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें FII'S ने स्टॉक यहाँ पर इसके शेयर होल्डर्स को काफ़ी हद तक यहाँ पर देखा जाए तो एक बड़ा तोहफा दिया है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और वही अगर देखें ये इन्वेस्टमेंट प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट ने की थी। और वही अगर देखें इन्होंने लगभग इकसठ, यहाँ पर अगर देखें इकसठ लाख दस हज़ार सात सौ सत्तानवे इक्विटी शेयर्स लगभग ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी थ्री परसेंट का स्टैक यहाँ पर बाय किया है इसमें। तो इसकी वजह से जो जी इंटरटेनमेंट का शेयर है, जी इंटरटेनमेंट का जो स्टॉक है, उसमें यहाँ पर जंप हमें देखने को मिला। स्टॉक ने टू सेवेंटी फोर रुपीज़ के लेवल के अराउंड क्लोजिंग दी। यहाँ पर अगर देखें रिटर्न्स की बात कर ले तो मॉर्निंग में ही स्टॉक अच्छा बढ़ गया था, बट उसके बाद थोड़ा गिरावट आई, फिर बाद में और इसमें बढ़त आई। एट the end stock ने तीन रुपये चालीस पैसे के रिटर्न के साथ ही क्लोजिंग दिया है। और वही अगर देखिए स्टॉक में आगे और भी अच्छी बढ़त देखने को मिल सकती है। जी इंटरटेनमेंट एक तगड़ा शेयर है और यहाँ पर अगर देखें FII'S की बाइंग यानी काफ़ी बड़ी चीज़ है। अब बारी आती है एक बोनस स्टॉक की। सलासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड की बात करेंगे, कंपनी की ओर से एक बोनस का अनाउंसमेंट हुआ है। और वही अगर देखें इसके बारे में हमने पहले भी बात की थी और यहाँ पर जो इसके बोनस की एक्स डेट है अभी तक अनाउंस नहीं हुई है, बट कंपनी ने बोनस का जो अनाउंसमेंट है वो लगभग 20 दिसंबर 2023 को ही कर दिया था। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो फोर एच टू वन का बोनस कंपनी की ओर से दिया जा रहा है। फोर एच टू वन का बोनस यानी अगर आपके पास इस कंपनी का एक शेयर है तो उसके बदले आपको चार बोनस के शेयर मिलेंगे। अगर आपके पास कंपनी के यहाँ पर अगर देखें दो शेयर है तो आपको आठ शेयर बोनस के मिलेंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है।
तो बिल्कुल यहाँ पर एक्स डेट जैसे ही आती है, एक्स बोनस डेट, तो वैसे मैं अपडेट यहाँ पर दे दूँगा, बट अभी के लिए कोई भी अपडेट यहाँ पर नहीं है। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस जरूर करना, फिर ही इन स्टॉक्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना है। Thank you.